नमस्कार, आप देख रहे हैं eknews24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। पटना में 6 अप्रैल को सब्जियां नहीं बिकने वाली है। दरअसल आपको बता दूं कि सड़कों पर आप लोगों को 6 अप्रैल को कोई भी सब्जी नहीं बिकने वाली है, नहीं दिखने वाली है। दरअसल आपको ये भी बता दूं कि पटना में 6 अप्रैल को सारे फुटपाथी दुकानदार हड़ताल पर जाने वाले हैं, जिसको लेकर 6 अप्रैल को पटना की सड़कों पर कहीं भी सब्जी नहीं बिकेगी। बाकी सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। पटना की सड़कों पर 6 अप्रैल को सब्जियां नहीं बिकेगी, सारे फुटपाथी दुकानदार हड़ताल पर जाने वाले हैं। सब्जी को लेकर समय निर्धारण का National Association of Street Vendors of India ने विरोध किया है। उनकी नाराजगी है कि बगैर टाउन वेंडिंग कमेटी के बैठक के यह फैसला लिया गया है। दरअसल प्रमंडलीय आयुक्त कुमार रवि ने फुटपाथी दुकानदारों को सड़क किनारे दुकान लगाने के लिए समय निर्धारित की गई है। सुबह 5 बजे से 9 बजे तक और शाम 7 बजे से 10 बजे तक ही सब्जी बेचने की अनुमति दी गई है। इस फैसले के विरोध में National Association of Street Vendors of India के राष्ट्रीय समन्वयक अरविंद सिंह ने एक बैठक बुलाई थी, जिसमें अलग अलग इलाकों से footpath दुकान के लीडर शामिल हुए। अरविंद सिंह ने कहा कि सरकार ने जो आदेश निकाला है उसकी वजह से footpath दुकानदारों को तरीके से दुकान नहीं लगाने दिया जा रहा है। इसके विरोध में हम लोग शनिवार 6 अप्रैल को प्रमंडलीय आयुक्त के कार्यालय का घेराव करेंगे, उनसे बातचीत कर इस ऑर्डर को वापस लेने को कहेंगे। अगर वह नहीं माने तो फिर पूरे footpath दुकानदार हड़ताल पर जाएंगे। उन्होंने आगे कहा कि जितने भी फुटपाथी दुकानदार हैं उसमें से 25,000 को ही सर्टिफिकेट और वेंडिंग मिला है। आयुक्त ने सीधे ऑर्डर निकाल दिया, ना ही टाउन वेंडिंग कमेटी से कंसल्ट किया, ना ही टाउन लेवल फेडरेशन और ना ही नगर निगम से बात की। इसके कारण लोग रोजगार नहीं कर पा रहे हैं। एक एक मार्केट में 200 से 300 पुलिस बल लगे रहते हैं, जैसे कि कोई सब्जी वाला नहीं बल्कि गुंडा बदमाश हो। इसलिए शनिवार को पहले footpath दुकान बंद रहेंगे और फिर सब्जी मंडी भी बंद की जाएगी। प्रमंडलीय आयुक्त ने सड़कों पर लगी जाम को लेकर यह निर्णय लिया था। उन्होंने कहा था कि किसी भी हाल में सड़कों पर अवैध व्यावसायिक गतिविधियों की अनुमति नहीं मिलेगी। इसके साथ ही वैसे बड़े व्यावसायिक प्रतिष्ठानों को चिन्हित कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया था, जिनके पास पार्किंग का प्रबंध नहीं है। सड़कों पर गाड़ियां लगाने से जाम लगता है। इसके साथ ही बड़े अस्पतालों के आसपास अतिक्रमण नहीं होने देने का निर्देश दिया गया है ताकि रोगियों के आवागमन में कोई परेशानी नहीं हो। तो जैसा कि आपने सुना कि पटना में 6 अप्रैल को सड़कों पर सब्जियां नहीं बिकने वाली है। वहीं आपको बता दूं कि ऊपर से निर्देश आया है और वहीं उस निर्देश को किसी भी सब्जी वालों के द्वारा नहीं माना जा रहा है और उनका साफ तौर पर कहना है कि जो टाइमिंग दिया गया है उसमें बिल्कुल भी सब्जी की बिक्री नहीं हो पा रही है और वहीं उनकी बातों को नहीं सुना गया तो वो 6 अप्रैल को हड़ताल करेंगे। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे एक न्यूज़ 24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।